तो अभी में चल रहा हूं फिड़वाल गिरॉण के तरफ आप लोग को दिखाते हैं उसके आगया वकाला हां मतलब मीनी मॉल टैप का हां वकाला नहीं है मॉल के तरह है मीनी वहां भी चलते हैं वहां से कुछ समान वागेरा लेना है बाकी है नाइट का रियात का भी है बाहर एक बिल्डिंग के दिश्ट बाहर निकले पीछे बिल्डिंग आपको दिख भी रहा होगा यह रहा बिल्डिंग और सामने में हैं ग्राउंड करीब पहुंची चुके हैं तकरीवन आपको आगे से आपर के देखाने कोशिश करता हूं ग्राउन के तरफ कर लाका दो खेल आपको देखाता हूं कि फुटबॉल चालू है मैच यह आप देख सकते हैं यह स्टेडियम कि अधर सामने बैठने के लिए भी है ऑडियंस बैठ करके मज़ा ले देखें मैच को यह साइट साइट रेड़ कार्पेट डालावा इधर भी बैठने के लिए है बाकी एक ग्रीन मैट जो है इसके खेला हो रहा है यह अंदर से व्यू देखें कुश्टम जार्नेट के बाहर खड़े हो करके आपको देखा रहे थे अभी अंदर इन कर गए हैं यह अंदर से पुरा व्यू देखें आप दिन बर सब काम पे रहते हैं डिटी पे रहते हैं शाम में सबाज आते हैं तो अपना घाली घंटा जो भी है इंटर्टेन्मेंट होते रहता यहां पर और नेट के उस पार देखें रोड़ पे उधर भी एक टीम खेल रही है उधर थोड़ा बच्चे लोगा टीम है उधर सिनियर इदर खेल रहा है यह आप देख सकते हैं इसमें मिक्स रहता है अभी तो मुझे लग रहा सारा इंडियन है और मिश्री है बाकि अरबी और भी भी होता है लेकिन अभी नहीं है इसाच पहले वो लोग होते है इसा के बाद निकल जाते हैं लगता है वो लोग सामने बिल्डिंग देख रहे हैं यही है मिनी मॉल ऐसी के अंदर अभी विन करेंगा और यह पीछे स्टेडियम रहा तो साथ में ही है सब दुसरे से करें वो सामने बिल्डिंग है मैक्स से आगे जो देकर यह च्छोटी सी माजीद है ठीक है उसके आगे जो विल्डिंग है वो हमारा बिल्डिंग हो गया च्छोटी सी महजीद है यहां पर ही है यह सामने भी कुछ दुकाने वगएरा है यह सामने वाइट वाल जो देख रहा है यह मीनी मॉल अभी इधर इन करते हैं उसके बाद कुछ हलका फिल का समान लेना हाँ यह विलेते हैं फटा फट में कुछ इस तरह से है हैं मैं कमast वो होगी इन ट्रांच को एकिदम हिन करते ही है बाकि इसी तरीका से हैं उद्ट फूसके दो चार लेन उदर हो गी आप का तरक पर की इसके आगे होगी है अपको इसी तरीका से हैं फटना सब्सक्राइब कर दो था कि अधर दूद लशी दही सारा मॉल का यह की सिस्टम होता है वह बड़ा हो या छोटा हो जो भी हो तो यही है ड्यूटी से आओ कुछ लेना है तो अपना बगल में हर कुछ सुविधा है ज्यादा दूर कहीं जाना नहीं पड़ता है सिटी में रहने से यही सब होता है फाइदा इनसान को कोई चीज के लिए सोचना नहीं पड़ता है जब जिस चीज की ज़रत वो चीज उस टेम हाजिर हो जाता बंदे के पास बस यही है त्यारों तरफ से आपको मैं पुरा इसका नजारा देखाई दिया हो फ्यूट पुरा फ्यूट आप देखी चुके हैं चलिए पर मिलता कोई नहीं जगे पर नहीं टॉपिक के साथ जबते के लिए दौाओं में याद रखिए अपने ख्याल रखिए अल्ला हाफिस